नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha ASTRO-JYOTISH में। तो आज हम प्रसिद्ध कुंडलियों में चर्चा करेंगे Sant Gyaneshvar जी की कुंडली, जिन्हें ना सिर्फ महाराष्ट्र क्षेत्र में बहुत ज़्यादा सम्मान के साथ भक्ति आंदोलन से जुड़े एक बहुत प्रकांड विद्वान के रूप में जाना जाता है, बल्कि पूरे भारत या कहीं भारत के बाहर भी जो भक्ति का संदेश Sant Gyaneshvar ने दिया, वो आज भी हम उनका, उनकी जो बातें हैं, चाहे मराठी में उनके द्वारा लिखी गई भगवत गीता हो, चाहे ज्ञानेश्वरी में दिए गए संदेश हो, उतने ही आदर सम्मान के साथ आज भी हम उनका, आ, उनका पालन करते हैं, उनका वाचन करते हैं। और नामदेव जी भी उसी परंपरा में आगे बढ़े। ज्ञानेश्वर जी के संदेश को ही नामदेव जी ने आगे बढ़ाया और एक ऐसा जीवन इनके जीवन हम सीख सकते हैं इनके जीवन से, जहां प्रारंभिक काल यानी जब बाल्य अवस्था में शुरू किया जीवन तो कुछ कौटुंबिक संघर्ष रहा और उस संघर्ष को कैसे जीत कर पूरी तरह से, यानी अपने ऊपर कभी तमस को हावी नहीं होने दिया। जैसे अगर ज्ञानेश्वर जी के प्रारंभिक जीवन के बारे में जब पढ़ते हैं तो उनके बाल्यावस्था में कोई ज्यादा सुखद जीवन नहीं रहा, और वो हम चार्ट से भी आकलन करने का प्रयास करेंगे। और बहुत कम आयु तक ही उन्होंने संसार में उनका जो जीवन माना जाता बहुत कम आयु में। वो अलग बात है कि आज भी वो हमारे बीच अपने ना, ना उन वो अमर हो गए। सिर्फ 21 वर्ष की आयु तक ही उन्होंने संसार में वो रहे और उनका संदेश लेकिन सदा के लिए अमर हो गया। तो कुंडली में वो कौन-कौन से योग देखे जा सकते हैं जिस जिन योगों के कारण Sant Gyaneshvar को ना सिर्फ वाणी सिद्धि प्राप्त हुई, उनकी लेखनी कला भी विश्वविख्यात हो गई। तो आइए शुरू करते हैं हम कुंडली विवेचना Sant Gyaneshvar जी की। तो सबसे पहले हम किस नियम पर चर्चा करते हैं जब भी हम कुंडली देखते हैं? लग्न लग्नेश चंद्र चंद्रेश की स्थिति किसी भी कुंडली को देखना हो तो देखी जाती है। तो लग्न में उच्च का चंद्रमा विराजमान है, वृषभ लग्न और वृषभ राशि। कुछ कुछ समानता भी दिखाई देती है।
भगवान कृष्ण अवतार के समान भी Sant Gyaneshvar जी को महाराष्ट्र उनके आसपास के क्षेत्रों में माना जाता है। और यहां भी हम देख पा रहे हैं कि अष्टमी में जन्म हुआ था, चंद्रमा और सूर्य में चार भावों का अंतर आ रहा है, तो लगभग ये अष्टमी और नौवीं में नवमी में ही ऐसा संभव होता है। और जैसे दिवा अभिजीत मुहूर्त का जो हम बल देखते हैं, वैसे ही रात्रि में भी, यानी वही मध्यरात्रि के आसपास भी जब सूर्य हमारे चतुर्थ भाव में आ जाता है, वो भी एक अलग ही प्रकार का बल रखता है। सूर्य हम सबका आत्मकारक भी माना जाता है, हालांकि डिग्री अनुसार चरात्मकारक सबका बदलता रहता है, लेकिन अगर सूर्य बली होकर हमारे हृदय भाव में विराजमान है, और ये मोक्षा का प्राइमरी हाउस भी माना जाता है, तो मोक्ष का जो कहते हैं कारण या नींव, वो हमारा घर या भवन ही बन जाता है। तो आत्मकारक जो है वो अपने ही घर में चतुर्थ भाव में विराजमान है, जिनको रात्रि अभिजित मुहूर्त जैसा भी बल माना जाता है। जैसे भगवान श्री कृष्ण का भी रात्रि बारह बजे जन्म हुआ था, तो सूर्य उनका भी चतुर्थ भाव में स्थित माना जाता है। और रूप बहुत मोहिनी मुद्रा मानी जाती है Sant Gyaneshvar जी का रूप भी, क्योंकि देखिए उच्च का चंद्रमा है और ज़ोडिएक में ये वृषभ राशि क्या रिप्रेजेंट करती है। तो अगला हमारा यही भाव है, भौचक्र राशियों का स्वतंत्र अध्ययन आवश्यक है। जब भी आप किसी kundali की विवेचना करें तो ज़ोडिएक में वो राशि क्या बताती है उसके बारे में भी हमें जरूर चर्चा करनी होगी। तो वृषभ राशि बली है, तो वृषभ हम मानते हैं हमारा जो जो भी लेखनी या वाणी का बल है, आध्यात्मिक वाणी को जो डिलीवर करने वाला जो बल है वो वृषभ से माना जाता है। तो वृषभ राशि बली। अभी इसका स्वामी बात करें तो प्रथम दृष्टया ऐसा लगता है कि शुक्र कहीं ना कहीं कुटुंब भाव में कमजोर है, लेकिन भावत भावम भी अगर हम लगा लें, यानी दूसरे भाव का स्वामी अपने से द्वितीय होकर कर्क राशि में बैठा हुआ है, और बुध को कर्क राशि में सामान्यतः अच्छा फल देते हम मानते हैं। जो ज्योतिष के सूत्र हैं कि भाई कर्क राशि में बुध अच्छा फल देते हैं। कर्क राशि जो आ, कहीं ना कहीं मातृभूमि की बात करता है, मातृत्व की भाव, भावना की बात करता है, तो वो बुध बहुत अच्छा फल कर्क राशि में देते हैं। तो अगर हम त्वरित प्रभाव की बात करें, यानी इंस्टेंटेनियस इंपैक्ट की बात करें, वहां तो प्रथम दृष्टया ऐसा लगता है कि शुक्र कहीं ना कहीं कमजोर पड़ रहा है। इस कारण से जो शुरुआती जीवन रहा वहां संघर्ष रहा, मा, माता पिता का बहुत लंबा जो साथ नहीं रह पाया Sant Gyaneshvar जी के जीवन में। लेकिन हमें यही बात समझनी है कि कैसा जीवन रहता है संतों का, महापुरुषों का, कि जीवन में कुछ इस प्रकार की लौकिक कमी होने के बाद भी कोई तमस को अपना आ, अपना सहारा नहीं बनाते, सत्व में ही रहते हैं। मतलब संसार से कुछ गलत ऐसा लगा भी शुरुआत में ऐसा अनुभव हो रहे हैं, उसके बाद भी संसार को कुछ गलत नहीं किया। जब आप इनके जीवनी पढ़ेंगे तो वहां समझ में आएगा कि कई दफा ऐसा भी हो जाता था कि ज्ञानेश्वर जी का अगर किसी ने अपमान भी कर दिया तो फिर उसको भी वो प्रेम से ही देखते थे। तो बहुत एक ऐसा ऐसा जो विचार है आजकल के आजकल के परिप्रेक्ष्य में तो बहुत कठिन है ऐसा विचार ला पाना, लेकिन वही मुक्ति का या मोक्ष का अधिकारी बन सकता है जो सब में ब्रह्म को देखता है। तो उसके लिए हम समझ सकते हैं कि जो हमारा मूल सूत्र है, भौचक्र की मोक्ष राशियां और जो हमें वर्तमान लग्न मिला है, वर्तमान लग्न की चार आठ बारह भाव, उनके स्वामी का बलि होना परमावश्यक है। ठीक हो गया। तो देखिए आप, चतुर्थ भाव का स्वामी तो हमारा बहुत बली हो गया है, अपने ही भाव में बैठा है। अगर हम अष्टम भाव के स्वामी की बात करें तो स्वामी कौन है? बृहस्पति। वो भी इच्छा पूर्ति भाव में जाके बैठा हुआ है। और बृहस्पति की पंचम दृष्टि हमारी लेखनी में भी है। बुध जो बुद्धि के देवता है, बृहस्पति जो ज्ञान और विजडम की बात करते हैं, वो भी अपनी पंचम दृष्टि बुध पर बनाए हुए हैं। और साथ साथ विवेक बुद्धि को भी बृहस्पति जो अष्टम भाव के स्वामी भी है देख रहे हैं। और ये आठ नौ नवी दृष्टि बृहस्पति की हमारे आ, कह सकते हैं पार्टनरशिप हाउस में भी बनी हुई है, तो पूरी तरह वहां सत्व विचार जीवन में रहा। तो हम समझ सकते हैं कि kundali में चार आठ बारह भाव, अगर बारहवें भाव को देखें तो बारहवें भाव का स्वामी है मंगल, जो विपरीत परिस्थितियां आने के बाद मुक्ति का बहुत बड़ा रास्ता खोलने की बात करता है, यानी विपरीत राजयोग बनाता है। और किसके साथ बैठा हुआ है? मोक्षा प्लैनेट, डिटैचमेंट प्लैनेट केतु। और केतु की दृष्टि भी है, यानी अगर केतु पंचम दृष्टि देखें तो बारहवें भाव में है, और नवम दृष्टि देखें तो सूर्य पर भी केतु की दृष्टि है। तो वो सूर्य को प्रताप की तरफ इस्तेमाल ना करके उस सूर्य बल को, उस आत्मकारक बल को मुक्ति की ओर डाइवर्ट करने का प्रयास कर रहा है केतु। ठीक हो गया। तो भौचक्र की मोक्ष राशियां बली हैं। ज़ोडिएक में जो चार, आठ, बारह राशियां और लग्न के अनुसार भी जो चार आठ भाव है वो बली है। भौचक्र की राशियां कौन कौन सी हैं? कर्क राशि, कर्क राशि का स्वामी कौन है? बुध, सॉरी, कर्क राशि का स्वामी उच्च का चंद्रमा लग्न में ही विराजमान है और कर्क राशि में बृहस्पति की दृष्टि है। बृहस्पति का फेवरेट हाउस माना जाता है कर्क। उसके बाद आते हैं आठवां, तो ये आठवीं राशि स्कॉर्पियो मैंने बताया, यहां भी बृहस्पति की नवी दृष्टि पड़ रही है। भौचक्र की जो मोक्ष राशि मानी जाती है, इसका स्वामी मंगल विपरीत राजयोग बना रहा और डिटैचमेंट प्लैनेट या मुक्ति ग्रह केतु के साथ बैठा हुआ है। ठीक हो गया। और केतु को अच्छा मानते हैं, बृहस्पति के भावों में अच्छा फल देते देखा गया है। मंगल भी क्योंकि अग्नि तत्व राशि है ये धनु राशि, तो यहां भी मंगल का बल भी बड़ा प्रतीत होता है। और केतु को हम कुजवत केतु भी कहते हैं, यानी मंगल के समान। जो इस प्रकार के गुप्त पराक्रम की बात आती है, कुछ जागरण की बात आती है, अपने शक्तियों को जगाने की बात आती है, हठ योग साधना ध्यान की बात आती है, तो इस प्रकार का बल बहुत कारगर रहता है। और फिर आती है बारहवीं राशि यानी पाइसेस, जो भौचक्र की मोक्ष राशि में अंतिम राशि मानी जाती है, तो वहां भी स्वग्रही ग्रह बैठा हुआ है। ये बहुत बढ़िया संबंध बनता है। Sant Gyaneshvar नाम नामदेव जी के गुरु माने जाते हैं। तो नामदेव जी के बारे में भी आप पढ़ेंगे तो उनके बारे में भी बहुत अलग, उसमें बहुत सम्मान के साथ उनका नाम लिया जाता है। इतिहास में कई ऐसी रचनाएं हैं जो नामदेव जी के कलम से निकली और तो उनको दिशा दिखाने वाले Sant Gyaneshvar जी रहे। संत ज्ञानेश्वर को कृष्णावतार भी कहा जाता है। तो महाराष्ट्र के आसपास के क्षेत्रों में और कई हम महाराष्ट्र के अलावा भी कई क्षेत्र ऐसे हैं जहां भगवान कृष्ण या कहीं विट्ठल के समान ही Sant Gyaneshvar जी को माना जाता है। और उनका चार्ट भी अगर हम देखें काफी हद तक, जैसे भगवान श्री कृष्ण का भी वृषभ लगन था, अभिजीत मुहूर्त रात्रि जन्म हुआ था, सूर्य चतुर्थ भाव में थे, तो ये समानता हम चार्ट में भी देख सकते हैं। स्वरूप भी बहुत मोहिनी सूरत ज्ञानेश्वर जी की भी मानी जाती है। फिर आते हैं लेखनी भाव का स्वामी होकर उच्च का चंद्र लग्न में स्थित है।
एक तो हम त्वरित प्रभाव देखते हैं, दो चीजें दे, दे, देखी जाती हैं भाई। त्वरित प्रभाव तीसरा भाव होता है लेखनी कला में, या जो हमारी फॉर्मल टॉक्स होती है संसार में, जो हम संवाद करते हैं, संसार के लिए जो संवाद किया जाता है वो तीसरे भाव से देखा जाता है। तो जो लेखनी है उसमें ज्यादातर समाज ही शामिल होता है। एक होता है हमारा खाली हमने संवाद किया, हमारा कोई आध्यात्मिक कुछ ऐसा संवाद है, वो एक अलग चीज है। लेकिन अगर हम कोई इस प्रकार की चीज, कोई हमारा ऐसा संवाद उसमें शामिल होता है जो लिखने के बाद बाद में कभी देखा जाएगा, तो उसमें तीसरे भाव को शामिल किया जाता है। याद रखिएगा, दूसरा भाव हमारी स्पिरिचुअल कन्वर्सेशन, हमारी आध्यात्मिक बातचीत, और जब हम उसमें कुछ ऐसा आध्यात्म के साथ संसार को भी शामिल करने लग जाते हैं, हमारी लेखनी जो बाद में उपयोग हो सकती है संसार के लिए, तो तीसरा भाव शामिल होगा ही होगा। तो लेखनी भाव का स्वामी होकर उच्च का चंद्रमा लग्न में स्थित हो जाता है, और भाव पर बुध, जो बुद्धि का देवता है, बहुत बढ़िया बोलने में माहिर है, वो ले, उसकी लेखनी कला भी बुद्ध की बहुत अच्छी है, वो तीसरे भाव में बली होकर बैठे। बृहस्पति की पंचम दृष्टि भी है, मजबूत बृहस्पति। उसके बाद आते हैं अगले, अगर हम बात करते हैं शुरुआती कुटुंबिक संकटों के बाद वाणी सिद्धि प्राप्त हुई। वो हम जब जीवनी पढ़ते हैं Sant Gyaneshvar जी की, तो कई ऐसी चीजें उनको आ, कठिनाई हुई जीवन को शुरुआत में चलाने में, जैसे इनको सन्यासी का पुत्र, इस प्रकार की बातें आ, सुनने में मिली। और आ, कई जो इनका जो प्रारंभिक जीवन था, जिसको बोलते हैं प्रारंभिक शिक्षा वाला जो पार्ट होता है, जब व्यक्ति प्राइमरी एजुकेशन लेता है, उस समय काफी ज्यादा संकट हुआ। लेकिन ईश्वर की कृपा होती है तो व्यक्ति स्वयं से ही वो ज्ञान अर्जित कर लेता है जो बड़े बड़े महान विद्वान भी अर्जित नहीं कर पाते हैं। तो ये कहीं ना कहीं मजबूत मोक्ष भावों का बल है, यानी स्वयं से ही जागृति पा लेना। तो उसके बाद अल्प आयु होने पर भी अनंत ख्याति प्राप्त हुई। बहुत कम आयु तक रहे, लेकिन उसके बाद भी उनकी ख्याति अनंत रही। भगवत गीता का चाहे मराठी में अनुवाद हो और चाहे ज्ञानेश्वरी ग्रंथ की बात करें, बहुत बहुत आज भी उतने ही सम्मान से ज्ञानेश्वर जी का नाम लिया जाता है। फिर आते हैं चार आठ बारह भाव। ये जो मैंने पहले ही बताया, चार आठ भाव जब भी कभी आप किसी चार्ट को मुक्ति की दृष्टि से देखेंगे, हालांकि हम और भी कई जब कुंडलियां रखेंगे तो उसमें हो सकता है हम किसी चार्ट को अर्थ की दृष्टि से देखें, कामना पूर्ति की दृष्टि से देखें, लेकिन जितने भी संत महापुरुष हुए हैं उनमें ये बल तो होना आवश्यक है। तो चार आठ बारह भावों के स्वामी स्वग्रही या विपरीत राजयोग में स्थित हैं। और इसी प्रकार से भौचक्र की मोक्ष राशियां भी बली दिखाई देती हैं। फिर धर्म भाव का स्वामी नवम से नवम है, ठीक हो गया। धर्म भाव हम जानते हैं वृषभ लग्न के लिए shani योग कारक ग्रह माने जाते हैं, ठीक हो गया। नवम, नवमेश और दशमेश बनते हैं, और shani नवम से नवम होकर मित्र के यहां बैठे हुए हैं। और जो shani का डिपोस्टर है, यानी shani को जो स्थान देने वाला ग्रह है बुध, वो लेखनी भाव या कहें पराक्रम भाव में, सांसारिक वाणी भाव में बली होकर बैठा है। हम समझ सकते हैं कि इस कारण से ही हमारा धर्म और लेखनी का बड़ा अच्छा संबंध बन रहा है। फिर आत्मकारक सूर्य हृदय भाव में केतु प्रभाव के साथ स्थित है, ठीक हो गया। वैसे सूर्य को हम अथॉरिटी मानते हैं, सूर्य को हम कहीं ना कहीं गवर्नमेंट मानते हैं, सरकारी यश मान प्रतिष्ठा मानते हैं, लेकिन जब उस सूर्य पर बलि केतु का प्रभाव होगा, क्योंकि केतु को वैसे थर्ड हाउस से बड़ी ज्यादा एक प्रेम है, क्योंकि third house, sorry eighth house, not third house, eighth house जो अकल्ट का माना जाता है, ठीक हो गया। आठवां भाव, आठवें भाव में कौन सी राशि पड़ रही है? धनु राशि। तो केतु को इससे बहुत प्रेम है। आठवें भाव से केतु यानी वो रहस्यमय और अकल्ट इन सब चीजों के विषय में वो जानना चाहता। तो बली होकर जब यहां बैठा तो उसकी जो बलि ग्रह की बलि दृष्टि पड़ रही है सूर्य पर, तो वो उस बल को बजाय कि सरकारी या रा, राजसी या राजा की जो मान सम्मान यश पाने की बजाय उस बल का प्रयोग किसमें किया? आत्मकारक आत्मा को जानने में किया, ठीक हो गया। तो ये भी अपने को ध्यान रखना है कि कैसे इस प्रकार का दृष्टि संयोग हमारे लिए एक धनात्मक रूप ले लेता है। इसीलिए हर बार यहां एक बहुत विशेष बात सीखने को मिली कि हर बार हमें ऐसा नहीं मानना है कि सूर्य पर केतु का प्रभाव आ गया तो ऋणात्मक ही होगा, ऐसा नहीं है। हमारा अगर ध्येय है ऐसा, मुक्ति को पाना चाहते और आत्मकारक होकर सूर्य बलि बैठा है और फिर केतु का प्रभाव दिखाई देता है, तो वो तो फिर हमारे लिए अच्छा माना जाएगा। सामान्यतः हम यही जानते हैं ज्यादातर जहां सूर्य अपने आप को कंफर्टेबल मानते हैं वहां केतु का भी प्रभाव बलि माना जाता है। सामान्यतः ऐसा ही है भाई। आ, मेष राशि में क्योंकि कुजवत केतु होता तो मेष राशि में भी केतु को अच्छा माना जाता है। इसी प्रकार से आ, सिंह राशि में भी केतु को अच्छा माना जाता है और धनु राशि में भी केतु को अच्छा माना जाता है। तो केतु अष्टम भाव में नौवीं राशि का बल भी लिए हुए हैं और आठवें भाव का भी बल लिए, और उस भाव से अपनी नवी दृष्टि किस पर लगा रहे हैं? सूर्य पर लगा रहे हैं। दृष्टि का भी बड़ा संबंध होता है कि वो पांचवी दृष्टि लगा रहा है कि नौवीं दृष्टि लगा रहा है। जब पांचवी दृष्टि आती है तो हमारी सांसारिक विवेक बुद्धि, इसको हम ज्यादा प्रायोरिटी देते हैं, हम ज्यादा उसका महत्व देते हैं। लेकिन अगर हमारी नवी दृष्टि है, नवी दृष्टि धर्म की बात करता है, नवी दृष्टि भाग्य की बात करता है, तो उस प्रकार से केतु ने सूर्य का नजरिया काफी हद तक बदल दिया है। तो हम ये हमने विवेचना आप लोगों के सामने रखी और हम ये बात पहले ही क्लियर कर रहे हैं कि किसी भी संत महापुरुष को कोई पंद्रह मिनट बीस मिनट में, आधे घंटे में, एक घंटे में हम उनके बारे में बहुत थोड़ा सा ही जान सकते हैं। इनके बारे में तो आप जीवन भर निरंतर स्टडी करते रहे, पढ़ते रहे, फिर भी कम है। लेकिन हम वो चीज भी चूकना नहीं चाहते हैं कि उनके जीवन का जो वो आ, महान अचीवमेंट, जो उन्होंने उपलब्धि हासिल की, उसके अगर हम थोड़ा भी नजदीक जा पाए, उस विचार को थोड़ा भी समझ पाए, तो हम धन्य हो जाएंगे। इसीलिए हम कोशिश करते हैं कि चाहे थोड़ा ही अध्ययन करें, लेकिन हम थोड़ा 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 सभी महापुरुषों का अध्ययन आप लोगों के सामने रखेंगे। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। kundali एनालिसिस आपको कैसा लगा कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।